हेलो गाइस, क्या हाल है आप लोगों का। Welcome back to critics anime. और आज इस वीडियो में हम Boruto का एक नया एपिसोड एक्सप्लेन करने वाले हैं। बट उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दो। एंड वेल आज का लाइक हम रखते हैं आठ सौ लाइक्स, इसलिए वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले वीडियो को लाइक कर दो यार। और इस एपिसोड के आगे से मतलब Boruto episode दो सौ बयासी के बाद से sasuke की जो मांगा है Sasuke retsuden, उसे फॉलो किया जाएगा। अगर आपने sasuke की जो स्टोरी है उससे अगर आपको मालूम है तो आपको समझ जाएगा, बट अगर नहीं मालूम तो आप आगे के एपिसोड देख लेना Boruto. तो पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि जो किसेरू होता है वो Boruto को कुनाई मार देता है, जिसकी वजह से Boruto गेंजू से थोड़ी देर के लिए उठ जाता है और एक जगह पर आ जाता है जहाँ पर वो देखता है कि कोई मरा नहीं है, सब के सब जिंदा है बट सोए हुए हैं और गेंजुत्सु के अंदर है।
तो के
इसलिए Boruto को मालूम होता है कि कोई भी नहीं मरा, इसलिए वो खुश होता है क्योंकि सब तो गेंजुत्सु में होते हैं। उसके बाद ये जो उसके दो प्लेयर है यात्सुमी और रोकुरो, वो भी उस जगह पर आ जाते हैं और then Boruto बताता है कि भाई हम सब गेंजुत्सु में हैं, हमें कुछ नहीं हुआ है।
Then यात्सुमी को आगे के रास्ते का मैप मिल जाता है और कहता है कि इस मैप के जरिए हम बाहर निकल पाएंगे। तभी एक वहाँ पर दरवाज़ा खुलता है जिसके ऊपर स्टार्ट लिखा होता है और उस दरवाजे से Boruto, यात्सुमी और रोकुरो अंदर जाते हैं और वो कहते हैं कि अब हमें किसी को मदद के लिए बुलाएंगे। और वो एक जगह पर आते हैं जो कि थोड़ी सी जानी पहचानी सी लग रही होती है। एंड then वो एक रास्ते से आगे बढ़ते हैं मैप को देखते हुए। बट Boruto को then समझ में आता है कि वो मतलब एक भूल भुलैया में फंस चुके हैं, मतलब वो बार बार एक ही जगह पर आ रहे हैं। तभी एक बड़ी सी दीवार नीचे आती है जिससे कि Boruto अलग हो जाता है रोकुरो एंड यात्सुमी से, इसीलिए रोकुरो यात्सुमी से मैप मांगता है। यात्सुमी मैप देने से मना कर देती है, उसको मालूम है ये तो साला गुंडा है इसलिए ये इसकी हेल्प नहीं करेगा और मैप लेके भाग जाएगा।
Boruto दीवार की दूसरी साइड होता है, इसलिए वो यात्सुमी की मदद नहीं कर पाता, इसलिए वो चिल्लाते ही रहता है।
इसलिए
यात्सुमी को अकेले ही उससे लड़ना होगा। यात्सुमी इसके लिए इलेक्ट्रिक स्टाइल यूज करती है, बट रोकुरो उससे पावरफुल होता है। वो कहता है कि मैं वार्निंग किसी को देता नहीं बट तुम्हें दे रहा हूँ। बट यात्सुमी सुनती नहीं है और इलेक्ट्रिक स्टाइल यूज़ करती है और कहती है कि मैं तुम्हें मैप नहीं दूंगी। इसीलिए रोकुरो अपने वर्म्स उसके ऊपर फेंक देता है जो कि गलती से जाकर यात्सुमी को लग जाते हैं और यात्सुमी उससे बच नहीं पाती और नीचे गिर जाती है, इसलिए रोकुरो मैप लेके चला जाता है। तभी थोड़ी टाइम बाद Boruto वापस आता है उसको बचाने के लिए और वो देखता है कि यात्सुमी नीचे गिरी हुई है। वो कहता है कि यात्सुमी क्या हुआ तुम्हें? यात्सुमी कहती है कि वो मेरा मैप लेके चला गया। एंड वो देखता है कि यात्सुमी को वो रोकुरो का वॉर्म पजेस हो गया है। नेक्स्ट सीन में रोकुरो देखा जाता है जो कि यात्सुमी का मैप लेके आगे बढ़ता है और वो कहता है कि ये बहुत अजीब सी जगह है। तभी उसको एक गेट दिखता है जिसे देखकर वो खुश होता है, बट जब वो गेट खुलता है तो उसे कुछ अजीब सा दिखता है। एंड जब वो टॉर्च लगाता है तो वो देखता है कि वहाँ पर एक बूढ़ा आदमी है जो कोई और नहीं ओगा है, और वो ओगा नहीं होता, वेल उसका एक पपेट होता है। एंड उसके बाद नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि Boruto यात्सुमी को लेकर जा रहा होता है। वो भूल भुलैया होती है इसलिए, बट फिर भी Boruto ट्राई करता है। एंड यात्सुमी कहती है कि मैं पैरालाइज हो चुकी हूँ इसलिए मैं जा नहीं पाऊंगी, बट Boruto उसे लेके जाता है, कहता है कि आगे लाइट है, तुम पोजेस होने से पहले वापस पहुंच जाओगी, इसलिए Boruto उसे खींचते हुए आगे बढ़ने लगता है। बट फिर भी यात्सुमी कहती है कि वो वॉर्म मेरे ऊपर हावी हो रहा है इसलिए मैं रोक नहीं पाऊंगी, मैं तुम्हें मार दे सकती हूँ इसलिए तुम चले जाओ। इसलिए वो Boruto को नीचे ढकेल देती है। एंड हम देखते हैं कि वो मतलब कंट्रोल से बाहर हो जाती है उस या रोकुरो के वॉर्म की वजह से, और वो कहती है कि Boruto मैं तुम्हें मार सकती हूँ, भाग जाओ, माफ़ कर देना।
और वो जब Boruto को मारने आती है तो हम देखते हैं कि Boruto अपने हाथ पर उसका वार ले लेता है और Boruto कहता है कि अरे मुझे तो दर्द ही नहीं हुआ यार। Boruto कहता है कि हम गेंजुत्सु में ही है, हमें लगा था हम गेंजुत्सु के बाहर निकल गए, बट ऐसा कुछ नहीं हुआ, इसलिए यात्सुमी तुम डरो मत, तुम बचाई जा सकती हो, बस तुम ऐसा सोचो मत कि तुम पोजेस हुई हो, बस आराम से लो, तुम बच जाओगी। यात्सुमी कहती है Boruto आखिरकार तुम्हें पता चल ही गया, मेरी चाल बेकार गई। यात्सुमी तुम क्या बात कर रही हो, यात्सुमी ही हो ना तुम या कोई और हो? तभी यात्सुमी खड़ी हो जाती है और बाद में ट्रांसफॉर्म हो जाती है एंड वो कुछ ऐसी दिखती है। वेल इसके इंटेंशंस तो बहुत अजीब ही होते हैं, आप देखोगे आगे। Boruto से देखकर शॉक हो जाता है। एंड जब हमें दूर से सीन दिखा जाता है तो हमें ये सीनरी दिखती है जो कि आपने पहले देखी होगी। अगर आपको पता है कि ये जगह क्या है तो हमें comment करके जल्दी से बता देना। वो लड़की Boruto को बताती है कि मेरा नाम ही ओगा है और जिसे तुम ओगा समझ रहे थे Boruto, वो सिर्फ मेरा पपेट था एक, मैंने बस तुम्हारा ध्यान बताने के लिए उसे बनाया था। Boruto दिन उस लड़की से पूछता है कि तुमने बाकियों के साथ इतनी बुरी चीजें क्यों थी, तुम्हारा इंटेंशन क्या था? ओगा कहती कि मैं लोगों के सपनों में इंटरेस्टेड थी, मुझे जानना था कि लोगों को आगे चलकर क्या करना है या उनके डिजायर्स क्या है, बट लोग अपनी ट्रू फीलिंग्स कहाँ बताते हैं इतने जल्दी, इसलिए मैंने अजीब से तरीके ट्राई किए जिसमें ये एक्सपेरिमेंट भी शामिल थे जो कि मैंने मेरे मास्टर से सीखे थे, जैसे कि किसी की बॉडी को वेसल बना लेना। Boruto समझ जाता है, वो कहता है कि क्या तुम जिगेन के बारे में बात कर रही हो? Then उसके बाद वो अपने सिर का स्कार्फ निकाल लेती है और हमने देखने को मिलता है कि वो कारा की एट्थ इनर थी। ओगा Boruto से कहती है कि ये जगह तुम्हें मालूम होगी, यहाँ पर ही मैंने अमाडो को इंटरोगेट होते हुए देखा था। वो कहती है कि उसके पास गेंजुत्सु की बहुत अच्छी एबिलिटी थी, ऊपर से उसे अमाडो ने बनाया हुआ था। वेल वो एक नॉन कॉम्बैट टाइप थी और उसे बस मेंटली ही स्ट्रॉन्ग किया गया था। वो खुद कहती है कि वो बस अमाडो को अपनी research में हेल्प करने के लिए बनाई गई थी, बट हमारा research कंप्लीट होने वाली थी तो अमाडो पकड़ा गया और वो मरने ही वाला था। इसलिए मेरा जो लास्ट पार्ट था मिशन का वो था कि मैं जिगेन के हार्ट को एग्जामाइन करूँ, बट जब जिगेन को मालूम पड़ा तो जिगेन ने मेरे बॉडी का एक इंपॉर्टेंट पार्ट निकाल लिया, ये था वो जिसके वजह से मैं भूल ही गई कि मेरा मकसद क्या है। जब ये हुआ तो मेरे हार्ट के अंदर कुछ टूट गया जिससे कि मुझे बहुत अजीब फील हुआ। तो Boruto कहता है कि क्या बस इसी के लिए तुमने ये सब किया, इतने सारे लोगों को पकड़ लिया? वो Boruto से कहती है कि अगर तुमने मेरी चाल का पता नहीं लगाया होता Boruto तो शायद मेरे जीने के सपने को ढूंढ ही लेती। Boruto कहता है कि तुम्हारा क्या रीज़न है उससे मुझे फर्क नहीं पड़ता, बट तुम्हारे वजह से कई लोग बहुत दिनों से यहाँ पर फंसे हुए हैं। ओगा Boruto से कहती है कि मुझे थोड़ी देर बैठने दो, और वो कहती है कि Boruto तुम्हारे पास एक कुनाई थी। Boruto कहता है कि हाँ मैंने पीछे रखी हुई है, रुको निकालने दो। उसके बाद वो कहती है कि मैं और मेरा गेंजुत्सु एक दूसरे से इंटरलिंक्ड है, इसीलिए अगर तुम मुझे मार दोगे तो मेरा गेंजुत्सु डिसअपियर हो जाएगा। Boruto को उसकी बातें कुछ अजीब सी लगती है। वो कहती है साले विलन है बट इतनी जल्दी हार मान ली इसने। वो कहती है कि जल्दी से Boruto मुझे मार दो, और ये करने के बाद तुम एक जगह पर पहुंचोगे, वहाँ पर एक स्क्रोल है, अगर तुम उस स्क्रोल को मेरे लिए निकाल दोगे तो सारा इल्यूजन ख़त्म हो जाएगा और सारे लोग जाग जाएंगे, इसलिए Boruto जल्दी मुझे मार दो। वो Boruto से रिक्वेस्ट कर रही होती है उसे मारने के लिए, क्योंकि अगर उसने नहीं मारा तो उसका गेंजुत्सु और स्ट्रॉन्गर होते जाएगा, फिर उसे तोड़ना मुश्किल होगा। वो कहती है कि Boruto मुझे कुछ याद आया है।
मुझे समझ में आया कि तुम ही हो जो मुझे मार कर ये सब खत्म कर सकते हो, इसलिए Boruto जल्दी करो। Boruto कहता है कि यार मैं वैसा बंदा नहीं हूँ, मैं तुम्हें नहीं मार सकता। वेल मैं किसी को नहीं मार सकता। जोक सपाट। ओगा कहती कि मेरे पास इतनी will power ही नहीं है कि मैं जाग सकूँ Boruto. तभी हम देखते हैं कि उसका गेंजुत्सु और पावरफुल होने लगता है, इसलिए सब आसपास डिस्ट्रॉय होने लगता है। तभी Boruto उसका हाथ पकड़कर उसे ले जा रहा होता है, पता नहीं कहाँ पर ले जा रहा होता है। वेल वह गेंजुत्सु में है। Boruto से कहता है कि वाह तुम कर सकती हो, आगे बढ़ो। वो कहती है कि Boruto तुम ऐसा कैसे कह सकती हो, सबको बचाना इम्पॉसिबल है, तुम्हारे पास इतना कॉन्फिडेंस कहाँ से आता है, मतलब तुम होकागे की लड़की हो तो कुछ भी बोलोगे क्या। Boruto कहता है कि मेरे लिए मेरा डिजायर नहीं है, ये तो मेरी ड्यूटी है, बट तुम्हारा डिजायर तुम्हें ढूंढना होगा और उसके लिए तुम्हें जिंदा रहना होगा, इसलिए कुछ करो ओका, कुछ करो। तभी ओका के नीचे से जमीन खिसक जाती है और ओका नीचे गिर जाती है। तो Boruto मल्टी शैडो क्लोन का इस्तेमाल करके कहता है कि मेरा हाथ पकड़ लो ओगा। ओगा कहती है क्या हाथ पकड़ लो, इतना सिंपल है क्या Boruto. तो Boruto कहता है कि ट्राई करो then जागने का। तो फिर जब वो ट्राई करती है तो वो जग जाती है। वाह। ओगा कहती है कि अब मुझे जल्दी से सबको जगाना होगा। नेक्स्ट सीन में अनबू सारादा से बात कर रहे होते हैं। वो कहते हैं कि हमने किसेरू से कनेक्ट करने की, कांटेक्ट करने की बहुत कोशिश की, बट हमें कुछ हासिल नहीं हुआ। शारदा कहती है कि आप हमें बस और एक दिन दे दीजिए, हम इसके बारे में ज़रूर कुछ ढूंढ कर निकालेंगे। तभी मित्सुकी उस अनबू का कम्युनिकेशन डिवाइस ले लेता है और अपने कान को लगाकर देखता है। शारदा कहती है कि छोड़ दो मित्सुकी, तुम क्या कर रहे हो पागल बंदे।
हेलो, Boruto बोल रहा है क्या? ये Boruto की आवाज है ना?
हेलो मित्सुकी, मैं बोल रहा हूँ Boruto. अरे यार मैं किसी डीप माउंटेन में फंस गया हूँ।
हे Boruto, तुम्हें समझता नहीं क्या क्या बात की थी?
हे शारदा, तुम्हारे आवाज को क्या हो गया?
अरे ये तो शारदा है, मेरा कान फट गया और एक कम्युनिकेशन डिवाइस भी। तो एंडिंग वाले सीन में हम देखते हैं कि जितने भी लोग फंसे हुए थे सब निकल जाते हैं और सुरक्षित होते हैं। उस रोकुरु नाम के उस बंदे को भी पुलिस पकड़ लेती है और लेके जाती है।
अरे Boruto भैया तुम जिंदा हो, देखो हम भी जिंदा हैं।
ओह क्या बड़ी बात कही तुमने शामो, रुको तुमको पुरस्कार दिलाता हूँ।
ये लो Boruto, तुम्हारे नाम से मुझे एक लेटर मिला इसलिए तुम्हारे पास लेके आया हूँ।
क्या शामो हमरे लिए लेटर किसने लिखा होगा?
वो लेटर ओगा की तरफ से होता है, उसमें उसने लिखा होता है कि
Boruto माफ कर देना, तुम्हें बताए बिना ही चली गई, बट मुझे जीने का एक मकसद मिल गया है तुम्हारी वजह से। Thank you Boruto.
आ Boruto भैया का ही लव लेटर है का, हमका भी दिखाई दे रहा।
अबे बुड़बक, लव लेटर नहीं होगा का लेटर आया है।
का कहे होगा का लेटर दिखाए हमका, का लिखा है उसमें?
नहीं शामू बेटा, मैं दिखा नहीं सकता तुमको, इम्पोर्टेंट है इसमें सब कुछ।
अरे थोड़ा तो दिखाए Boruto.
नहीं, बिल्कुल नहीं। और इसी के साथ एपिसोड खत्म हो जाता है। मिलेंगे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए बाय।